हरे कृष्णा आज से कहीं साल पहले हमारा मंदिर में एक ब्रह्मचारी हुआ कर दे थे जो आज सन्यासी होगे ओ है लोकोनात स्वामी महराज तो उन्होंने जब ब्रह्मचारी थे तो नया नया जयन किये थे उनको उस समय प्रेशिडेंट थे गिर्राज स्वामी जो कि वह भी ब्रह्मचारी थे तो गिर्राज स्वामी उनको मंदिर के सामेने जब मिलते है और कहते है लोकोनात आप यहां क्यों बैटे हो प्रचार में नहीं गए तो लोकुनाज स्वामी महराज ने कहा मैं तो नया हूँ और मुझे इतना कुछ आता नहीं और मैं कैसे प्रचार करूँ ऐसी बात कहीं बार हम आनसर देते हैं कहीं समय हमारा पास कोई आते हैं सिनियर क्यों आप बैठे हूँ क्यों प्रचार में नहीं गए इस वीडियो में आपको यह जो आपका जो नर्वसनेस है इस नर्वसनेस से आप कैसे इंस्पैर हो जाएगे और आप प्रचार करने जाएंगे वो मैं आपको बताऊंगा मैं हूँ सची पुतर को अगर आप हमारा वीडियो को सब्सक्राइब नहीं करते किये यह ऐए यह चैनल को तो प्लीज सब्सक्राइब इस चैनल और प्रेस इस बेल आप सो लेट gettin इट तो कहीं बार हम लोग प्रचार की समय आता है तो हम बकरी बन जाते हैं मेरे गुरू महाराज कहते हैं stay stay like a lamb इंसाइड दो हूँ स्टे लाइक ए लैम इंसाइड दो हूँ गो आउट लाइक लाइन पर पिचिंग घर में तो बक्रिया चुहा जी से रो और प्रचार करने के समय सेर बन जाओ तो इसलिए मुझे भी कही बार नर्वर स्पील होता है मैं आपको पताता हूँ कई साल पहले मैं एक सीटी मीरज है महाराष्टर में वहाँ प्रचार करने के लिए गया था वहाँ 50% से जादा मुसलिम से है और हिंदू भी है मैंने 4 घंटा वहाँ पर बुक्स बाटा आज तक हम बुक्स डिस्टिबुटेड कर रहे है आप सोचते हैं कि मैं तो नाया हूँ I don't know the philosophy मुझे कोई ग्यान नहीं है और मैं कैसे कोई question पुछ लेगा तो मुझे के answer कैसे दो और मैं कैसे प्रचार करो अगर ऐसा है तो remedy इसके लिए है कि आप रोज एक एक शोग पढ़िए और छुड़े notes बनाईए आपको ऐसा लगता है कि ज़्यादातर लोग तो लेते ही नहीं काल मैंने भी बताया था रिव्यू किया था बहुत सारे लोग आकर के नो ही कह देते हैं अगर आप हजार नो सुनते हैं तो एक यह साता है क्योंकि यह जो ग्रंत पढ़ने में उनका कोई अभी रूची नहीं या उनके साथ इक ग्रंत के साथ उनका कोई सम्मंध नहीं बन पा रहा है तो इसलिए बहुत सारे ज़्यूप लग नो बोलते हैं फिर भी you should be in the field आप जगह पो खड़ी रहिए कहीं लोग आएंगे और आप से बुक्स ले जाएंगे यह आपको मेरा घटना बता दो के स्टरी से पंडरपुर गया था जातरा चल रही थी हमारे सारे भक्त जातरा में बीजी जातरा दर्सन करने के लिए लेकिन मैंने स्टॉल में बैठा रहा एक व्यक्ति साउथ इंडिया से आये उन्हेंने मुसे बात की और व्यक्ति ने कहा कि मैं साउथ इंडिया में प्रचार करता हूँ तामीन लाडू में स्रंगम में मैं चाहता हूँ महां भुक्स मांटने के लिए तो मैंने उनको इंस्पायर किया उन्हें एक साल या देड़ साल अंदर अंदर उन्हें 700-800 भगोईता मुझसे बारी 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 सिमागा लिए इसलिए हम ये नहीं सुतना चाहिए कोई नहीं ले रहे समानू इलिकाम एंठेक अगर आप क्वालिफाइड हैं आप सुतने में बहुत सालों से हूँ मंदीर में हूँ और मैं क्वालिफाइड हूँ प्रचार करने के लिए लेकिन अभी क्या है ना धंटी चल रहा है गर्मी हो रहा है आज तो ना मोसम ठीक नहीं है फिर भी हमको नर्वस ने से अच्छा नहीं लेता जाने के लिए उस समय अभी साथ दिन पहले हम जो अंधरी स्टेशन में स्टॉल लगने गए डिउटो मन्सुन अभी क्या है साइकलोन की कारण भारिश होने लगा कहीं भक्त लोग कहा कि हम नहीं जा सकते आज मैंने कहा आज तो जाएंगे ही जाएंगे हमने जो जागा देख तो ओपन प्लेस था वहां पर हमारे टॉंग भी आ रखना था लेकिन लेकिन मैंने उस दिन गया और हमको एक मेस्ट प्लेस मिल गया प्रचान करने के लिए तो कभी भी कंडिशन की बारे में मत सोचो इसले गीता में भगवान कहते मात्रस पर्सस्तु इसले थंडी गर्मी आता रहेगा सुख दुख आता रहेगा हम लोग क्या करना पड़ेगा वोई शुडबी स्टेड़ी और और जुन को भगवान इंस्पायर करते हैं सुख दुखे समे कृत्वा इसमें सम होना चाहिए लाव लाव हो जाया जो अगर आपको लौस और गे और क्या करना है तो तो युद्वा युद्वास्वन इसलिए आउट क्या करना चाहिए आपको अपने डूटी करना चाहिए नईवम पापम अबाप यसी आपको इसमें कोई पाप नहीं लगेगा और कई लोगों प्राइसिंग यूपर नर्वस ने साल जाता है इतनी सारे प्राइस है बुक्स का प्राइसं तरड़ात जाधा हो रहा है लोग हमरे साथ बार्गिर निक कर रहे है爏 और हम लोग को पुस्तक नहीं दे पा रहे है अग्र प्राइसिंग बारगिरिंक मीद्क और वकापम एले अगर आप अखेले फिलिंग करते हैं तो भक्तों की संग में जाए तो इसलिए रूपो को समय कहते हैं उष्चा निष्चा धर्यत तत्त कर्म प्रवर्तना संगत्यागो सट ब्रुती शड़ित भक्ती प्रशिध्यती आप उष्चा रखें उष्चा तभी आता है जब आप उप्वक्तों की संग में आते हैं अगर आपको भी लेधर जी फिल हो रहा है किसी एक भक्त कुद्दे कर करके आपको उसाहित है हमारे देको यहां वीडियो में जो बच्चे लोग की तरह उसाहित है निश्चे कर लीजिए क्या हमको पुष बांटना है इसलिए बांटना है कि पीपुल्स आर सपरी दे डोंट हाब नॉलेज़ लेट्स गीब दम सम नॉलेज़ लेट्स हेल्प देम अगर साधी करने के बाद तुरंत अगर चाहता कि मुझे बच्चा चाहिए इस नॉट पसिबल यू आप टू वर्क यू आप टू हाप पेसेंस और आपको टेन मंथ तक तो अपको वेट करना पड़ेगा देन विल बिकम पैरेंट्स वांडे में नहीं होता है और प्रोग् करम प्रबर्त अवसकारी को करना है बुक डिस्टिप्शन के लिए सबसे जो आहम बात है यूँआप टू रीड़ बुक्स यूँआप टू मेट नोटस यूँआप टू हैब असुष्टन यूट्ट जो बुक डिस्टिप्शन कर दे हैं मैंने शुरुआत में प्रचार लगा और इसलिए हमों कुछ रेमेडिया आपको सुझाओ दे रहा हूं कि हर रोज बुक्स पढ़िए मेक्स नोटस एंड गो टेल और चुश्ट रिपीट दो वर्ड़ सब आचारिय अज हमारी आचारियों ने जो दिया हैं हमको उसको आप रिपीट कर दीजिए आप यह म आपो कुछ भी पता नहीं पोस्ट में बन जायें पोस्ट में को कोई वासता नहीं उस लेटर में लेकिन फोस्ट में क्या करता है हर घर में जाता है और उस जीटी यह पूचा दे लेटर को पूचा देता है simple फिलो सभी बोलिए तो आपका nervousness चला जाएगा तो इसलिए हमें जो ये encouragement मिलता है ये गिता जैनती की महिना है इस महिना में आप सभी जहां पर भी हो स्थाने स्थित्र सुर्तिकतो तनुबान मनों भी किसी भी परिश्चित में हो, किसी भी अबस्ता में हो तो आपको क्या करना है अगर आप बंबे में रहते हैं हमारा ओंदेरी में बुक श्टल लगी हुई है टेंपूल में में लगी हुई हमारा नीचे फोन नमबर दिया जाएगा आपको अंटार्ट कर लिजे काल एक भकता आये उन्होंने हमारे से एक भगोजी तर लेकर गई है तो हम लोगों को क्या करना चाहिए कि आखर के बुक डिस्टिशन से पार्टिसिपेट करना है कि आपको पार्टिसिपेट कर लिजे कुछ दिनों में आपका language बदल जाएगा आपका way of talk बदल जाएगा आपका way of dealings बदल जाएगा आपका nervousness और nervousness बदल जाएगा अगर आपका जीवन में परियसानी बहुत है आप business करने में परियसानी है मुझे एक बार एक दिखती ने मिला कहा कि आप सुबस साम बुक्स मांट रहा है why you are so smiling why your face is gasling क्यों आपको इसे लग रहा है तो मैंने कहा देखिए मुझे तो कोई पगार से काम नहीं करना पड़ता है मुझे बुक्स को बांटना पड़ता है बुक्स को distribute करना पड़ता है so distribute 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 शिला प्रभुपाजी कहते है कि please help me in this distribution अगर आप उस तक भी तर्ण करेंगे तो भगवान आपको बहुत क्रिपा करेंगे तो अगर आप nervousness feel करते हैं मैं सोच रहा हूँ इस lecture को सुनने के बाद अगर आपको practical field में काम करना चाहते है please be with us और आपको ये वीडियो को कंटेंट पसंद आया तो please share it with your friends and relatives और दूबार में कहना चाहता हूँ please subscribe this channel ताकि आपको हर वीडियो पहुँच पाएगा thank you very much जगदुरसील प्रभुपाद की जए निताइगोर प्रेमानंदे हरी हरी बोल